करपूर गोरं करूला वतारं संचारशारं भुझगेंद्रहारं सुधा बसंत्तम हिर्द्यारबिंदेभववववानि साहितम नमामी नमस्कार मैं हूँ जोच्छाचार डॉक्टर विंतर पाठी आप देख रहे हैं भागी गुरू कारिकरम भागी गुरु करकरम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिय है पंचांग आज क्या कहता है सुर्योदय कब होगा, सुरियास कब होगा दिशाशुल कब है, राहुकाल कब है, सुमुहृत कब है कौन सा योग है, कौन सा तिथी है, कौन सा नचत्र है, कौन सा करण है चंद्रमा किस राजी पर रहे गए, सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे आज का महामंतर क्या है, इस महामंतर का जब कैसे करेंगे जब करने साब को क्या लाव मिलेगा यह भी बताएंगे बारह राशियों की क्या इसती है आज की बारह राशियों का क्या प्रभाव पड़ेगा बारह राशियों पर यह भी बताएंगे कौन भारती प्रसाश्चिक सेवा में जाएगा कौन सेना में जाएगा कौन बैग्यानिक बनेगा किसको पुलिस से वा में जाना है किसको भूमी भून से लाफ मिलेगा कौन बैपार के चेतर से धन अरजित करेगा कौन बिदेश जाएगा इस सारी बात हम आपको बताएंगे किस अंग के प्रयोग करने से आपका भागोदे होगा किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी सौधानी के अबरतनी है उपाय क्या करना है गुरू के नुस्खे भी बताऊंगा आज जिनका जन्मदीन है उनके भी बारे में बताऊंगा दर्सकों के प्रस्णों का उत्तर भी दूँगा आप देखते रहेए भागी गुरू कारिकरब अब आईए हम सुरुवात करते हैं आज के पंचांग के आज का पंचांग है आठ जून दो हज़ार चोविस दिन है सनिवार सुर्योदे हो चुका है प्राता पांच बच के 22 मिनट पर सुर्यास्त होगा साम को 7 बच के 17 मिनट पर आज चंद्रवा रहेगा मिथून राशी में आदरान छत्र है शुकल पक्ष है गंड योग है और आज का जो सुम महुरत है वो ग्यारबच के 22 मिनट से लेकर के दो पहर 12 बच के 48 मिनट तक रहेगा राहुकाल है सुब 8 बच के 29 मिनट से लेकर 10 बच के 35 मिनट तक रहेगा पूरो दिशा का दिशा सूल है आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रवा है मिथून राशी में जब चंद्रवा मिथून राशी में हो तो ब्यक्ती अपने बल पर महान उन्नत करने वाला होता है और आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है जिस सेयर ट्रेडिंग या फाइनेंस के मामलों में आपकी परिशानी है आपके परिशानी दूर होगी आज का दिन आपका शूभ होगा और काफी महत्मूर बैतीत होगा राहुकाल में कोई भी कार नहीं करना है सुम मूर्थ में क्या गया कार आपके लिए लाफ्रत होगा दिशासूल में यात्रा करने से बच्चे हैं अगर लगता है यात्रा परिहार है तो एक दिन फूरू सुभन मुर्त में प्रस्थाल निकाल के तब यात्रा करें, यात्रा आपका सुभत हो जाएगा। अब आईए यहम बात करते हैं आज के महामंतर की, आज का महामंतर है ओम संग सनस्चरायनवा, यह जो महामंतर है सूरी पुत्र शनी का है, शनी न्याय की देवता है, जैद अब की कुल्ली में सनी की शाड़े साती चल लगी है, सनी की मादसवान तरदसा प्रेतन तरदसा चल रहा है ता आप सनी के इस महामंतर का जब करें निश्चत रूप से आपको बड़ी सफलता मेरे कि आपकी परिशानिया कम होगी उत्रों तरह का विकास होगा तापिस महामन्तर का जब मियमित करें अच्छा रहेगा आपके लिए